हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा कुहार्ड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स इस चैनल पर ये जो एल साइज फुल बाजू जेंट स्वेटर को मैंने बिल्कुल स्टेप बाई स्टेप सिखाना शुरू किया है आज इसका ये पार्ट नमबर दो है आज की इस वीडियो में मैं आपको इसमें मुढ़े की घटाई और गले की घटाई करना बताऊंगे तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स इसका पार्ट नमबर एक मैंने चैनल पर पहले ही अपलोड कर दिया है अगर आपने अभी तक इसका पार्ट एक नहीं देख लीजिए तो आज पार्ट टू में इसमें हम मुड़े की घटाई करेंगे और गले की घटाई करेंगे तो यह देखिए फ्रेंड्स इसका जो बैक पार्ट है वो हमने बिलकुल ही सीधी उल्टी सलाईयों से बुना है इसमें हमने डिजाइन नहीं बनाया है फ्रेंट वाले दिजाइन काउंट करके बताऊं क्योंकि यह जो दिजाइन है यह हमारा चोविस सलाईयों का दिजाइन है तो देखिए यहां तक हमारा एक डिजाइन कंप्लीट होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ डिजाइन इसमें हमारे कंप्लीट हो गए हैं अब इसमें हम मुड़्े की घटाई शुरू करेंगे. तो ये देखिए, ये जैसे हमारे ये डिजैन है 24-24 सलाईों के, 8 डिजैन बनाके, 9 में डिजैन की यहाँ पर मैंने पहली सलाई सीधी साइड से बना दी है. और अब इसमें मैं उल्टी साइड से मुड़्े की घटाई शुरू करूंगे. घटाई आप उल्टी या सीधी किसी भी साइड से कर सकती है. 24-24 सलाईों के, 8 डिजैन बनाके, 9 में डिजैन की पहली सलाई सीधी साइड से भी आप घटाई कर सकते हो. नौमे डिजैन की जो हमारी दूसरी सलाई आएगी उल्टी साइड पर इससे भी कर सकती हो लेंथ बाके हम हाइट के अनुसार ही बनाएंगे मैंने इसमें साड़े 22 इंच की लेंथ बनाई है और ये देखे ये जो इसका बैक पैट ये तो हमारा बिल्कुल ही प्लेन है तो इसमें हमें कोई डिजैन वगरा सेट नहीं करना होता है तो इसमें मैंने जो घटाई की है बेक पारट में, बेक पारट में हमने 5, 4, 3, or 1 की घटाई की है सेम दोनों साइड से, ठीक है, तो इसमें हमें बहुत आसान से हो जाएगा, और जो फ्रंट में हम घटाई करेंगे, वो करेंगे 5, 4, 3, 2, 1 की इसमें हमारी 13-13 फंदे दोनों साइड से घटे हैं बैक पार्ट में और फ्रंट वाले में हमारे 15-15 फंदे कम होंगे क्योंकि हमारे बैक पार्ट में हमने प्लेन बुन्ने के करण 4 फंदे कम भी रखे हैं इसमें बैक पार्ट में उसी हिसाब से हमने यहां थोड़ी घटाई जादा रखे, तो यह देखे हम यहां से पांच फंदे की घटाई करेंगे, दो फंदे का एक कीजिए, फंदे को हलका सा लूज छोड़ दीजिए और फिर सलाइपर लियाए, फिर से दो का एक कीजिए, दो फंदे की घटाई होगी अब आगे आप डिजायन के हिसाब से सीधे फंदे है तो सीधे बनाईए और उल्टे है तो उल्टे बनाईए तो मैं सलाई को बुन देती हूँ तो ये देखिए ये सलाई हमारी कम्प्लीट हो गई अब हम दूसरी साइड से 5 फंदों की घटाई करेंगे बिल्कुल सेम तरीका है दो फंदे का एक कर देंगे और इस फंदे को आप लूज रखिए फिर नेक्स्ट फंदे के साथ दो का एक कर दीजिये फिर से स्लाई पर ले आईए और इसे लूज छोड़िए तो ये हमने दो का एक किया तीन फंदों के घटाई हो गई फिर से हमने दो का एक किया चार फंदों के हो गई इसे लूज रखिए स्लाई पर लाईए और ये देखे पांच फंदों के घटाई हो गई आगे फिर वही करना है जो फंदे आपको जैसे दिखाई थे वैसे करते हुए सलाई को complete कर दीजेए फिर यहां से हमारी चार फंदे की घटाई होगी फिर सलाई बनेगी फिर यहां से चार फंदे की और यह डिजैन मैं आपको 24 लईयों का बनाना बता चुकी हूँ सेम उसी तरीके से आपका डिजैन बनता जाएगा तो देखे 5-5 की दोनों तरब से घटाई हो गई फिर 4-4 फिर 3-3-2-2 और 1-1 तो एक तक की मैं घटाई कर लेती हूँ फिर आगे इसमें देखते हैं फंदे हमारे किस तरीके से बसते हैं और यहां से हम डिजैन को कैसे कंटीनू करेंगे ठीक है मैं इस पार इसकी यह 4-3-2-1 की घटाई और आगे पूरी कर लेती हूँ तो यह देखिए फ्रेंड से इसमें हमने अपनी घटाई को कम्प्लीट कर लिया है 5-4-3-2-1 ऐसे ही हमने इस साइड से की है 5-4-3-2-1 तो अब यह घटाई कम्प्लीट करने के बाद दिखे यह वाले जो हमारे 12 फंदे हैं इस से इधर यह जो डिजैन था इस डिजैन में से हमारे 4 फंदे बचे हैं अगर आपके 122 फंदे होंगे ना तो आपके यहां यह घटाई पूरी होने के बाद 4 ही फंदे बचेंगे अब अगर इन 4 फंदों को हम यहां पर जैसे एजस्टीच को छोड़के इन 3 को सीधा बुनते हैं तो यह एक डिजैन चोईस की लुक अच्छी नहीं आएगी तो हम क्या करेंगे यहां पर इस फंदे को तो एजस्टीच रखेंगे और इधर से एक फंदा हम और ले लेंगे और यहां पर इन 4 फंदों की हम एक केवल चला लेंगे जिससे हमारा यह डिजैन यहां पर भरा भरा लगेगा और इसकी लुक भी अच्छी आ जाएगी आपके जैसे माल्या कोई इससे बड़ा साइज बना रहे हो जादा फंदे हो अगर डिजैन आधा के लिए आधे फंदे बच जाए तो आप आधा डिजैन एजस्ट कर सकते हो और अगर ऐसे ही बचें 4-5 फंदे तो आप कोई भी केवल चला सकते हो इस तरह से हम अपने डिजैन को यहाँ पर बनाएंगे तो इसकी लुक अच्छी आएगी तो पहले फंदे को तो हम यहाँ पर एजस्टीज रख लेंगे क्योंकि यह मरस सिलाई में आएगा उसके बाद तीन फंदे तो हमारे यह सी दे बच रहे हैं इस वाले डिजैन में से एक फंदा हम इधर वाले डिजैन में से ले लेंगे यह जो इधर हमारे बारा फंदे है ना इसमें से ले लेंगे और इसमें हम यह एक केबल बनाना शुरू कर देंगे तो यह दो फंदे छोड़ कर नेक्ट वाले दो फंदों को हम ऐसे ले लेंगे और इन दो को उतार के इ नहां पर डाल लेगे और देखे पीछे की साइड से ऐसे यह हमारे आ गए ना इन चार फंदों को अब हम ऐसे सीधा बुन देंगे तो यह चार फंदों की यहां पर एक केबल चलेगी जिससे हमारा यह डिजाइन अच्छा बनेगा उसके बाद हमारे यह बारा की जगए ग्या की चलेगा आप इसके रिसके बीज में ठीक है इससे इसकी लुक अच्छी आ जाएगी आगे आपका जो डिजाइन बन रहा है ना जैसा भी बन रहा है उसी हिसाब से आप बना लीजिए यह जो हम केबल बना रहे ना यह आप चाहो तो चार-चार सलाइयों की रख लेना चा हमारा डिजाइन किस टाइप बन रहा है उसको बनाईए डिजाइन के लिए हमने पूरा कलियर किया हुआ है आगे फिर हम चार फंदों पर केबल बुनेंगे तो मैं यहां तक बुन लेती हूं इसको तो यह देखिए अपने डिजाइन के अनुसार बनाती हुए हम लास्ट म वाले दनाईघ में स्लाइड बनेंगे इन वाले पेचे की स्लाईग पर हम आगे कर देंगे और इन चारो फंदों को अब हम सीधा बनेंगे यह केबल मैं पहले चैनल पर अप्लोड कर चुके हूं, सबसे आसान केबल होती है, हम कोई भी कोटी जैकेट स्वेटर बनाते हैं, तो इस तरह से इस केबल वाले डिजैन में हम साथ में घटाई के बाद इसको चला सकते हैं, अब आज ये उल्टी साइड पर, उल्टी साइड पर हमें जो फंदे जैसे दि सीदे होते थे, अब एक हमने इधर वाले डिजैन में ले लिया, तो अब ये हमारा एक ही फंदा सीदा चलेगा, यहाँ पर आगे फिर आपके जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं, वैसे ही आप इसको बुन लीजिए, लाश्ट में भी आपका यहाँ पर ऐसे ही होगा, यह एक फंदा सीदा और आगे के पांच उल्टे, ऐसे करके आपने सलाई को बनाना है, सीदी साइड पर फिर आपके जो फंदे जैसे दिखाई देंगे, सीदें, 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 उल्टें, उल्टें, डिजैन हमें देखना, डिजैन हमारा कैसे चल रहा है, उसी हिसाब से वो इस वाली केवल के हिसाब से तीसरी सलाई आ जाएगी चोथी सलाई फिर उल्टी साइड पर इस केवल के हिसाब से बता रही हुँ मैं आपको फिर वो जैसी दिखाई दे वैसी बनाई है तो ये देखे फ्रेंट्स ये जो हमने चार फंदे की यहाँ पर केवल बनाई ये हमारी चार सलाई यहाँ पर पूरी होगी पहली पर हमने ट्विस्ट किया फिर दूसरी उल्टी साइड से तीसरी सीधी साइड से जैसे फंदे थे वैसे बना दिये चोथी उल्टी साइड से अगर आपको चार सलाईों पर ये केबल ट्विस्ट करनी हो तो अब पांच भी सलाई पर इनको ट्विस्ट कर दीजिए लेकिन मैं जो है छे-छे सलाईों के बाद इसको ट्विस्ट करूँगे करने का तरीका वही होगा यह एजश्टिच हो गया इन चार फंदों में से इन दो को छोड़के इन दो में हमाई से आगे से सलाई डालेंगे और इनको आगे गर देंगे मैं करके दिखाऊंगे चार मैंने बनाई हैं पांचमी सीधी साइड से और छुटी उल्टी साइड से वैसे ही हम इनको भून लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर मैंने यह ट्विश्ट करने के बाद यह सलाइया बून ले यानि 6 सलाइया हमारी पूरी हो गए अगर आपको लगे कि मेरे से एक फंदे पर सलाइय कंप्लेट नहीं होगी केबल आ जाएगी तो आपने क्या करना है यहां स्टार्टिंग में आप दो उल्टे रख लीजिए और फिर यह चार फंदे की केबल बना लीजिए और आगे आपके जो बारा थे ना इसमें से दस बच जाएंगे दस में से यहां एक फंदा उल्टी साइड से सीधा चला लीजिए और नो फंदे आपके यह इधर बच जाएंगे आप इस तरीके से अड्जेस्ट कर लेना आप अपना देख लिजेगा कि एक फंदे पर सलाइय आप कंप्लिट कर पाओगे के नहीं ठीक है ताकि फिनिशिंग आए अब यह दो चोड़के नेक्ष्ट वाले दो फंदे में हम इस तरीके से यह श्याइड दाल देंगे और इन दो को उतारकर बैक साइड की स्लाइय पर डाल देंगे इन दो को लाएंगे और अागे डाल देंगे यहां पर हमने यह जो चार सउर दे र अब हमें इसकी जो length बनानी है ना क्योंकि गले की घटाई करने तो घटाई करने के लिए आप यहां पर देखिए हमने इसके जो back part है इसमें अपनी arm hole की length complete की हुई है यह इस तरह से round में नाप करके यहां तक मैंने 10 inch बनाई है तो इसमें हमारी large axle size तक इतनी ही length बनेगी double axle हो होगे round में करके क्योंकि यह हमारी जो गोलाई होती है इसको हम गोलाई में ही नापेंगे तो इसको खीचना नहीं है normal रखिएगा बिना खीचे और ऐसे रखके नापके देखिए यह 10 inch है हमारा तो अब जब हम यह front बना रहे हैं तो ठीक ऐसे ही हमारी 5 inch की जब length हो जाएग यह round में नापके तब हम इसमें गले की घटाई करना शुरू करेंगे किसी भी part को आपने खीचना नहीं है normal ऐसे रखना है ऐसे नापिएगा और यह देखेगा हम इसको ऐसे 5 या सवा 5 सवा 5 हमारा यहां तक होगा इतना हम इसको बुन लेंगे उसके बाद इसमें हम गले की घटाई करेंगे तो अब मैं इसको बुन लेती हूँ फिर आपको इसमें गले की घटाई करके दिखाती हूँ तो यह देखिए फ्रेंट्स इसकी length मैंने यह complete कर ली है इस तरह से जब इसका round में नाप लेते हैं तो यह मैंने 5 इंच तयार कर ली है सवा 5 या 5.5 इंच आप बना लीजिए एक दो सलाई उपर नीचे ओती है तो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है अब मैं आपको गले की घटाई का सबसे आसान तरीका यह बता देती हूँ कि हमें यह लंबाई का हिसाब कैसे रखना होता है चाहे हम बच्चे का बनाए बड़े का बनाए किसी के बनाए बैक पार्ट को हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं जितनी हमने आरम होल यह जो लैंथ बनाते हैं इस लैंथ को देख लेते हैं उसकी हाफ हाफ हो जाए या उससे एक दो सलाई नीचे या एक दो सलाई उपर यानि गला हमें किस इसाब से डीप रखना है तो मैं जो सही नाप आता है गले का वो इसी हिसाब से आता है कि हम जो लंबाई रखें आरम होल की उसकी आधे तक राउंड में ऐसे करके नाप बुन लें और फिर हम अपने गले की घटाई करें तो गले की शेफ अच्छी आती है जो वी गला बनाते हैं तो वी गले का हमें क्या करना होता जैसे हम मुड़े की घटाई शुरू करते हैं पांच फंदे की यहां से की फिर पांच फंदे की जब हम यहां से करके सलाई को बुनना शुरू करते हैं तो बीच में आके हमारी गले की घटाई वी गले में शुरू हो जाते हैं गोल गले की हम घटाई करके जितने मुड़े चार टीने की है यांनी 13-13 फंदे गटाई है लेकिन फ्रंट वाले पार्ट में हमने 5-4-3-2-1 की घटाई की है क्योंकि बैक पार्ट में हमारे overtime ये फंदें 122 शंदे हैं तो ये हमारे मुट्टे की घटाई हुई हो 15 फंदे की 1 साइड से और 15 फंदे 9 साइड से या and आपर बाण्वे मैंसे हम जो कंदे के फंदे रखेंगे वो रखेंगे 21 और 31 तो तीस मेंसे भी हम क्या करेंगे जो गले के हम बीच में फंदे गटाएंगे वह 14 फंदे एक बार में ही बाइंड आफ कर देंगे तो 14 फंदे bind off करने से फिर बच जाते हमारे पास 16 फंदे, 8 फंदे की घटाई ऐसे जाएगी, 8 फंदे की घटाई दूसरी साइड से जाएगी, तो जो 8 फंदे की घटाई होगी उसमें हमारी 3, 2, 1, 1, ऐसे हम घटाएंगे, तो अब हमारे पास यहां पर है 92 फंदे, 92 में से हम चोदा फंदे बीच में बंद करने हैं घटाई आप सीधी या उल्टी की सीवी साइड से कर लिजे इसमें कोई अंतर नहीं पड़ता है जिस साइड की सलाई पर आप करना चाहो उसी से कर सकते हो तो हमारे पास जो अब 92 यानि 92 फंदे हैं उसमें से हमें 14 फंदे बीच में बं करेंगे आपका मन करें सीधी साइड से कर लिजे तो हम क्या करेंगे यह जो 39 फंदे हमारे एक साइड के बच गए इनको हम अपने डिजायन के हिसाब से बुन लेते हैं तो यह देखिए डिजायन के अनुसार मैंने फंदों की बुनाई कर ली है मैं आपको गिन के दिखा द 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 पेर यानि 19 दूनी 38 और यह लाश्ट का हमारा बच गया 49, 39 फंदे हमने बुन लिए अब हम यह जो हमारे 14 फंदे हमें बीच में बाइंड ओफ करने हैं इनको बंद कीजिएगा देखिए दो फंदे का आप यहाँ पर एक फंदा कीजिए और इस फंदे गले की शेप खराब हो जाएगी फंदे उठाने के बाद भी इसलिए इस फंदे को लूज छोड़िए और नेक्स्ट फंदे को साथ में लेकर दो का एक कर दीजिए फिर से इस फंदे को आप सलाई के ऊपर लाइए और लूज छोड़िएगा और नेक्स्ट फंदे के साथ दो का एक कर दीजिएगा ऐसे ही लूज फंदा रखना है सलाई पर लाना है और दो का एक करना ऐसे करके आप यहां पर 14 फंदों को बंद कर दीजिए यानि 14 फंदे बाइंड ओफ कर दीजिए तो यह देखिए फ्रेंट्स यहां पर मैंने इन 14 फंदों को बाइंड ओफ कर दि अब आज ये इसकी सीधी साइड पर अगर आपने उल्टी साइड पर यहां से सीधी साइड से घटाई की होगी तो उल्टी तरफ आ जाओगे बस इतना ही अंतर आएगा अब हम यहां से यहां तक यह जो हमारे 39 फंदे हैं इनको अपने डिजाइन के हिसाब से हम यहां तक इनको बुन लेंगे इसमें हमारी घटाई उल्टी तरफ से होगी इस वाले पार्ट में हमारी सीधी साइड से अब आगे की जो घटाई होगी वो होगी दोनों पार्ट में बस चाहे आप सीधी साइड से घटाई करना चाहे उल्टी साइड से घटाई करना यहीं अंतर आएगा एक पार्ट में आपकी सीधी तरफ घटाई होगी एक में उल्टी तरफ दोनों पार्ट अब आपके अलग-अलग बुने जाएंगे, क्योंकि दो हिस्से हमारे हो चुके हैं, तो अब हमारा पहले इदर का बुना जाएगा, इन 39 फंदों की मैं बुनाई कर देती हूं, तो ये देखिए, सलाई को मैंने कम्प्लीट कर लिया है, अब आज ये इस साइ कर दीजिए, फिर से इसे लूट छोड़िए, और सलाई पर लाइए, और दो का एक कर दीजिए, इस तरह से हमारी ये तीन फंदे की घटाई हो गई, अब हम डिजैन के अनुसार अपने सलाई को बुनेंगे, फिर सीधी साइड से भी सलाई को हम बुन लेंगे, तो ये फंदे हमारे रहेंगे, फिर हम ऐसे ही एक बार दो के घटाई कर देंगे, फिर तीन बार हमारी ऐसे ही उल्टी साइड पर एक एक ही घटाई होगी, तो आठ फंदे हमारे घट जाएंगे, फिर जो 31 फंदे बचेंगे, उनको हम अपने डिजैन के अनुसार बुनते हुए, इसकी आरम होल की लेंद को पूरा कर लेंगे, जितनी हमने बैक पार्ट में बुनी है, बैक पार्ट में हम दो से तीन सलाईों के घटाई करेंगे, वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगे, फिर इधर वाली साइड पर आपने क्या करना, जब ये वाला पार्ट आपका कम्पल सलाई करनी है, फिर आप सलाई को बुनिये, उल्टी तरफ की बुनिये, फिर तीन बार एक एक की घटाई करके फिर जो फंदे बचे अपने डिजाइन के अकॉर्डिंग उसकी लेंद को पूरा कर दीजे, तो इस तरीके से तो आपकी होगी ये वाली घटाई, अब मैं आप आपको इसकी बैक पार्ट में भी घटाई बताती हूं कि हमें दो या तीन सलाईों की घटाई करनी है, ज्यादा नहीं करनी है बैक वाले गले में, नहीं तो फिर वो ज्यादा डीप में चला जाता है, दो या तीन सलाईों में ही हम इसकी घटाई करेंगी, तो ये देखिए बैक पार्ट में हम दो या तीन सलाईों में ही गटाई को पूरा करते हैं आप यहाँ पर भी सीधी या उल्टी किसी साइड से भी कर लीजिए जादांतर नहीं आएगा लगभग हमारी 10 इंच या 10 इंच एक दो पूइंट उपर ही हमारी लेंथ में पूरी हो जाएगी तो हमने शोल्डर के जो फंदे रखे फ्रेंट वाले पार्ट के वो रखें 31 तो 31 ही हम रखेंगे बैक पार्ट के तो यहाँ पर हमें क्या करना तीन फंदे की एक सलाई में ही घटाई करनी है तो यहाँ जैसे मैं सीधी साइड से ही बुनती हुई आ रही हूँ तो मैंने यहाँ पर 34 फंदों की बुनाई कर ली है 31 फंदे हमारे शोल्डर के और 3 फंदे मैंने रखे हैं ये घटाई के उसके बाद हम क्या करेंगे धागे को अपनी तरफ करेंगे और आगे 34 फंदे रहने तक बाकी के सभी फंदों को हम बाइंड ओफ करेंगे देखिए इस तरीके से आपने करना है दोका एक कीजिए फंदे को आप लूज छोड़िये डाइट करोगे तो शेप अच्छी नहीं आएगे फिर दोका एक इसे लूज छोड़िये और सलाई के उपर लेए फिर से दोका एक ऐसे करते हुए 34 यानि 34 फंदे रहने तक इन फंद तो गले की जो शेप आई वो बहुत सुन्दर आएगे तो ऐसे करते हुए मैं 34 फंदे रहने तक इन्हें बीच में बंद कर देती हूं तो ये देखिए मैंने इन बीच के फंदों को बंद कर दिया अब हमारे पास ये 34 फंदे 33 फंदे तो ये वाले हैं और 34 फंदा ये जो हम बंद करते हुए आ रहे हैं हमारा सलाई के उपर ये है अब हम धागे को पीछे करेंगे और आगे के फंदों को हम बिल्कुल सीधा बु लिए घटाई के वह कंप्लीट हो जाएगी यह हमारी पहली सलाई है घकाई में जिसमें हमने फंदों को स्वाइन ओफ किया है कि तो यह सीधी साइड के फंदे बनाकर फिर उल्टी साइड से भी सलाई को आप बुन लीजिए तो ये देखिए मैंने उल्टी तरब से भी सलाई को बुन लिया यानि total हमारी घटाई में 2 सलाई आवनी पहली सलाई पर हमने ये फंदे बंदो किए बंद कर दिये और दूसरी सलाई हमारी उल्टी तरब से बुनी गई अब ये last तीसरी सलाई तीन ही सलाईों की back part में घटाई होगी तो अब देखिए यहाँ पर हमें तीन फंदों की घटाई करने है तो मैं यहाँ पर इस वाली सलाई को छोड़ दूगे क्योंकि इधर हमें फिर घटाई करने ने तो इसी में यह फंदे आ जाएंगे फिर हमें पलटना होगा तो हमने अपनी एक्स्ट्रा सलाई ले ली है और यहाँ से हम तीन फंदों की घटाई करेंगे देखिए दो फंदे का एक करेंगे इस फंदे को हम लूज रखेंगे सलाई के उपर लाएंगे और दो का एक कर देंगे दो फंदे हो गए फिर से इसको सलाई के उपर लाएंगे लूज रखते हुए और दो का एक कर देंगे अब एक फंदा तो ये और तीस फंदे हमारे ये बच गई अब इनको हम सीधा सीधा बुन देंगे तो बस यही तीन सलाईों में हमारी बैक पार्ट की घटाई दिया है और दूसरे वाली जो उन हमारी है इसी की अब यह जो बच गई इसको हम यहां पर बांद लेंगे इस हिससे पर तो यह देखिए यहां पर मैंने अपनी उन को जोइंट कर लिया है जहां से हमने बाइंड ओफ करना शुरू किया था अब यहां से देखिए इस पर ही हमारे तीन फंदों के घटाई होगी इसमें हमारी तीसरी पर होगी वस यहीं अंतर आएगा सलाइया वही हमें तीन-तीन ही बुन्नी है तो देखिए यहां से हम दो का एक करेंगे फंदे को लूच छोड़ेंगे सलाई पर ले आएंगे फिर दो का एक दो फंदे घट पर लाएंगे और दो का एक करेंगे अब आगे हमारे यह थीन सलाइया हो गया इनको हम उल्टी तरफ है यह तो उल्टा- Ο्टा VUन लेंगे फिर यह हमारी दो सलाई पूरी होंगी तीसरी सलाई आएगे सीधी साइड पर उसको हम सीधा सीधा भून लेंगे तो यहां पर ज हो गई है अब मैं ये जो फ्रेंट वाले पार्ट है इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया है सेम तरीके से अब आप ऐसे घटाइ कीजिए और इसकी में जितनी लेंध हमारी बैक तो यह देखिये फ्रेंड से दोनों साइड के पार्ट इसके complete हो गई है आप सब इसके गले की शेप देख सकते हैं बहुत इस सुन्दर एकदम गोलाई में आई है तो गले की घटाई complete हो गई है आरम होल की जो हमारी length है ये भी पूरी हो गई है तो आप इसे 10 इंच या 10 उपर हो जाए कोई दिकत नहीं है इतना आप बना लिजे अब हम इसके कंधे जोड़ेंगे तो कंधे जोड़ने के लिए देखे आप सुई से भी जोड़ सकते हैं और सलाईयों से भी मैं इसके कंधे सलाईयों से जोड़ूंगे सुई से जोडने की वीडियो में पहले ही चैनल पर डाल चुकी हूँ तो सलाईयों से क्या करेंगे ये हमारा सीधा पार्ट हो गया और ये बैक पार्ट हमने रखा हुआ है ये भी सीधा है तो सीधे से ऐसे हम सीधा मिला लेंगे इस तरीके से और यहां पर आप देखे ये वाली जो हमारी सलाईया है इनके इधर हमारे ये नोक है तो सबसे पहले हम अपनी सलाईयों को पलट लेंगे तो ये देखिए इस तरह से मैंने दूसरी सलाईय में फंदे डाल लिये हैं और अगर आपके एक की साइड पर दोनों नोक हो जाएं तो कोई बात ही नहीं फिर तो आपको पलटना ही नहीं पड़ेगा लेकिन मेरे दोनों अलग-अलग थे तो मैंने दूसरी सलाईय में डाल लिया है अब हम क्या करेंगे दोनों सलाईयों को ऐसे पकड़ेंगे और जैसे कि अगर आपका इस तरफ धागा हो तो इस साइड से आप फंदे डालना शुरू करना तो इस साइड से आप आइंड ओफ कर लेना दोनों इस साइड हो तो किसी भी तरफ से डाल लो कोई फरक नहीं पड़ता तो मैंने इधर का बहुत छोटा धागा छोड़ा हुआ है और ये काफी बड़ा है तो हम इधर से डालना शुरू करेंगे तो हम क्या करेंगे एक फंदा जैसे कि हम बैक साइड से लेंगे ये देखिएगा इस तरीके से पहले आप अपनी तरफ का भी ले सकते हो लेकिन फिर तरीका वही होगा अगर पहले अपनी तरफ का लिया तो फिर हम बैक साइड का लेंगे फिर एक धागा हमारा ये फंदा नीचे गिर गया था मैंने इसको उठा लिया है एक इधर का लेंगे हम ये वाला फिर से हम एक पिछे वाली सलाई का लेंगे एक इस सलाई का तो ऐसे हमें इन फंदों को एक सलाई में डाल लेना है एक अपनी तरफ से डालेंगे, एक हम बैक साइड से डालेंगे, तो हमारे पास 31-31 फंदे दोनों सलाईयों में हैं, तो ऐसे करके हम एक ही सलाई में इन फंदों को कर लेंगे, एक बार अपनी तरफ का फंदा डालेंगे, एक बार बैक साइड का, ऐसे करके हमें इनको एक में क यह हमारी आरम होल से आरम होल ऐसे सेट हो जाती है अब हम इन फंदों को बाइंड ओफ करेंगे तो देखिए बाइंड ओफ कैसे करना है स्टार्टिंग में हमारे ये दो फंदे इन दोनों को एक साथ लेंगे दो का एक करेंगे इस फंदे को ना तो आपने लूच छोड़ना ह और ना ही टाइट करना है नॉर्मल रखिए और नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेकर तीन का एक कर दीजिए फिर से से नॉर्मल रखते वे सलाई पर डालिए और नेक्स्ट वाले दो फंदे लेकर तीन का एक कर दीजिए ऐसे करके आप इनी सभी फंदों को बंद कर बहुत ही finishing के साथ हमारे ये कंधे joint हो गए है अब ठीक इसी तरीके से आपने दूसरी side के कंधों को जोड़ लेना तो मैं अब ये दूसरी side के जोड़के फिर आपको दिखाती हूं तो ये देखेए friends कंधे इसके हमने जोड़ लिये हैं और गले की जो गोलाई वाली shape वह आप बहुती सुन्दर आई है ना जादा हमारा गला डीप है और ना ही जादा छोटा है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर कर देजना और अपने सभी फ्रेंड्स गूरूप में इसे शेर जरूर कर देना इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपक का बहुत बहुत धन्यवाद